Hi guys, welcome to technical study zone. फिर से आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए एक नया रिक्रूटमेंट निकल कर आया है, जो कि आपका science City Kolkata की तरफ से। ये जो है national council of science museum का है और ये ministry of culture government of India की तरफ से रिक्रूटमेंट आया है। तो इस रिक्रूटमेंट के बारे में डिटेल्स में आपको जानने के लिए जाना होगा इस वेबसाइट पे, जो वेबसाइट है आपका science city Kolkata dot O R G dot in. इस वेबसाइट पे आपको जाना होगा। इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा और यहाँ पे जाके आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको नोटिस ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। नोटिस पे आपको क्लिक करना है। तो नोटिस पे, नोटिस के साइड में आपको राइट साइड में प्लस बटन दिखने को मिलेगा। तो नोटिस के साइड में प्लस बटन में आप अगर क्लिक करते हो, ठीक है, तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट ऑप्शन दिख जाएगा। तो रिक्रूटमेंट में जो है आपको सिंपली क्लिक कर देना है। रिक्रूटमेंट में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिक्रूटमेंट का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक नोटिस आया है tenth December 2021, recruitment for the post of technician A science city Kolkata, last date tenth January 2022, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म लिखा हुआ है। इसका मतलब जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, मतलब ये जो है ऑफलाइन फिलअप होगा। तो डिटेल्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट में अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा एडवर्टाइजमेंट का डिटेल्स। तो यहाँ पे जाके आप जो है इसका डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है जहाँ पे लिखा है science City Kolkata. ये जो है national council of science museum के अंडर में आता है और ये ministry of culture government of India का है, ठीक है। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और ये जो है आपका जो जो पोस्ट में निकला है वैकेंसी वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीन पोस्ट में वैकेंसी निकला है, जो कि है आपका T zero one, T by zero one, जिसमें आपका Technician A ट्रेड जो है आपका कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग का आपका पोस्ट है, ठीक है। जिसमें आपका डिटेल्स ऑफ पोस्ट में आपको यहाँ पे लिखा है कि एक पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। उसके बाद जो है टी बाई ज़ीरो टू, इसमें आपका Technician A Turner का है। तो Technician A Turner में आपको एक पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी में, ठीक है। उसके बाद जो है आपका Technician A fitter में है, ट्रेड फिटर, जिसमें आपका एक पोस्ट है <clears throat> रिजर्व फॉर शेड्यूल कास्ट, यानी कि एससी के लिए रिजर्व किया हुआ है। तो तीन पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हैं, एक आपका कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग का है, एक आपका टेक्नीशियन का है और एक जो है आपका फिटर का है, ठीक है।
तो इसका डिटेल्स देख लेते हैं। पे स्केल, पे स्केल जो है आपका रेलवे टेक्नीशियन का जो पे स्केल होता है वही सेम पे स्केल है। पे मैट्रिक्स लेवल टू उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ यानी कि उन्नीस सौ ग्रेड पे का आपका पे मिल जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको टोटल स्टार्टिंग में कितना सैलरी मिलेगा, ग्रॉस, ग्रॉस जो आपको मिल जाएगा तैंतीस हज़ार दो सौ अड़तीस रुपया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टोटल एच आर सब कुछ मिला के इतना मिल जाएगा। तो उसके बाद देख सकते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन में क्या मांगा है, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पे देख सकते हैं एसएससी और matriculation with certificate from ITI और equivalent in relevant discipline acquired on और बिफोर टेंथ जनवरी 2022। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको टेंथ होना चाहिए, टेंथ के साथ आपको आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। आपका जो ट्रेड है फिटर Turner कंप्यूटर का, तो उसमें आपको आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो सर्टिफिकेट कुछ भी हो आपका, वो आपका टेंथ जनवरी 2022 के पहले कंप्लीट होना चाहिए। उसके साथ क्या है, एक्सपीरियंस मांगा है, एक्सपीरियंस एज ऑन टेंथ जनवरी 2022। तो एक्सपीरियंस क्या मांगा है, candidates have must have one year experience after obtaining the certificate for course duration of two years. अगर आपके पास दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट है तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। For candidates obtaining certificates of one year course duration two years relevant experience after obtaining the certificate shall be required. तो अगर आपके पास एक साल का आईटीआई सर्टिफिकेट है तो उसमें क्या है, आपको दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। और अगर आपके पास दो साल का आईटीआई सर्टिफिकेट है तो उसमें आपका एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद एज लिमिट देख लेते हैं। एज लिमिट में जो लिखा है कि not more than thirty five years as on tenth January two thousand twenty two, that is the last date of application. तो टेंथ जनवरी जो है आपका लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है, ठीक है। और upper age limit as per government rules के अनुसार आपको मिल जाएगा जो रिजर्व कैंडिडेट्स है उसके लिए, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे क्या रखा गया है, एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। एस सी एस टी के लिए कुछ भी एप्लीकेशन नहीं रखा गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ पेमेंट दो सौ रुपये आपका जो पेमेंट करना होगा, यहाँ पे बैंक डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है, account holder name, bank name, यहाँ पे account number, account type, IFSC, branch address total यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके साथ आप देख सकते हैं ये जो है नॉन रिफंडेबल है, टू हंड्रेड रुपीज़, ये आपको रिफंड नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट क्या है, मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट जो है आपका recruitment shall be on the basis of performance in the written test and trade test, यानी कि आपका रिटन टेस्ट होगा उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा, तो इस बेसिस पे आपका जो है रिक्रूटमेंट होगा। जॉब रिक्वायरमेंट यहाँ पे देख सकते हैं आपको क्या क्या काम करना होगा। तो कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग में जो लोग का भर्ती होगा उसका क्या होगा, installation, maintenance and operation of computers, networks, projectors, IT instructors etcetera, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर एटसेट्रा। और Turner Fitter में क्या है, Turner Fitter में operation, repair, fabrication, handling, packing, installation, maintenance and exhibit equipments, instruments, installation etcetera. तो Turner Fitter में जो है आपका साइंस म्यूजियम है, उसमें तो बहुत सारा आपका मैक्सिमम जो है आपको रिपेयरिंग, मेंटेनेंस और फैब्रिकेटिंग जॉब ही आपको करना होगा, ठीक है। तो उसके बाद देख सकते हैं इंफॉर्मेशन एंड इंस्ट्रक्शन, यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है <clears throat> application form आपको वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है, उसको फिलअप करके आपको जो है भेजना है। साथ में आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपको देना होगा, जितना भी आप सर्टिफिकेट्स उसके साथ अटैच कीजिएगा सब सेल्फ अटेस्टेड कीजिएगा। और ये जो है आपको भेजना होगा दस जनवरी से पहले। यहाँ पे देख सकते हैं science city J B S Haldane avenue Kolkata, ये इस एड्रेस पे आपको भेजना है, ठीक है। और आपका जो एनवेलप होगा, एनवेलप के ऊपर आपको लिखना होगा कि application for the post of technician A, और ब्रैकेट में आपको नेम ऑफ the trade लिखना है। जैसे Turner हो गया, फिटर हो गया, तो आपको लिखना है एट science City Kolkata, ये चीज़ आपको कोटेशन में लिखना है ऊपर में, ठीक है। उसके बाद आपको इस एड्रेस में भेज देना होगा। तो देख सकते हैं एप्लीकेशन जो है आप अगर मेल के थ्रू भेजते हैं तो आपको कैंसिल कर दिया जाएगा एप्लीकेशन, <clears throat> ठीक है। और अगर आप एप्लीकेशन जो है डेट डेट जो है लास्ट डेट के बाद पहुंचता है तो उस टाइम में भी आपका जो है कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके साथ देख सकते हैं आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या इनक्लोज करना होगा। तो देखिए self attested copy of date of birth proof, date of birth proof के लिए एक सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको अटेस्टेड करके आपको कॉपी देना होगा। सेल्फ अटेस्टेड कॉपी ऑफ Madhyamik matriculation pass certificate, self attested copy of all ITI marksheet and certificate, ठीक है। स्लैश दिया गया है ऑल ITI marksheet या तो सर्टिफिकेट्स, तो आप क्या कीजिएगा ऑल ITI marksheet ये और सर्टिफिकेट्स दोनों ही दे दीजिएगा, ठीक है। Self attested copy of experience certificate, experience certificate का सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको देना होगा। Self attested copy of caste certificate, payment receipt जो है आप जो डिमांड ड्राफ्ट कीजिएगा उसका पेमेंट रिसिप्ट आपको देना होगा, और वन रिसेंट साइज फोटोग्राफ जो है आपको पेस्ट करना होगा, ठीक है। <clears throat> तो आपको यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपका एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होना चाहिए, ठीक है। अगर आप कोई गवर्नमेंट या तो सेमी गवर्नमेंट या तो ऑटोनोमस प्राइवेट अंडरटेकिंग में अगर आप काम करते हो तो उस टाइम आपको थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करना होगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को NCSM यानी कि national council of science museum के कहीं भी सेंटर में इंडिया में आपको पोस्टिंग या तो ट्रांसफ़र दे सकता है, पोस्टिंग नहीं ट्रांसफ़र दे सकते हैं, पोस्टिंग आपको कोलकाता में ही मिलेगा, ठीक है, साइंस सिटी में। और यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को जो है न्यू पेंशन स्कीम जो है as per government, central government new pension scheme, उसके बाद LTC, medical facilities etcetera जो है टोटल आपको मिल जाएगा, ठीक है जी।
उसके बाद अगर आपका कुछ पॉलिटिकल कुछ ये आपका इन्फ्लुएंस रहेगा उसमें आपको कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर पोस्टल डिले होता है उस टाइम भी आपको कैंसिल कर दिया जाएगा। और डायरेक्टर जो है science City का वो आ, उसके पास राइट टू रिजर्व रहता है कि वो रिक्रूटमेंट कैंसिल भी कर सकता है, ठीक है। और science City Kolkata जो डिसीजन लेगा वही फाइनल डिसीजन है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका रिक्रूटमेंट का टोटल डिटेल्स, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट का। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको उसी पेज पे जाके एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक करना होगा, वहाँ से आपको पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाने के बाद उसको आप लोग प्रिंट करा लीजिएगा। प्रिंट कराने के बाद इसको आपको फिलअप करना होगा, जैसे यहाँ पे आपको फोटो साटना होगा, नेम, एड्रेस, परमानेंट एड्रेस, यहाँ पे डिटेल्स टोटल जो है आपको भर लेना होगा, ठीक है। इसके ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट्स कीजिएगा, मैं ज़रूर इसका प्रिंट आउट निकाल के आप लोग को कैसे फॉर्म फिलअप करना होगा, क्या क्या लिखना होगा, अगर आप नौकरी में है तो क्या क्या लिखना होगा, तो टोटल चीज़ हम यहाँ पे जो आपको फॉर्म फिलअप करके दिखा देंगे, ठीक है। तो कमेंट्स कीजिएगा ज़रूर। तो ये फिल करके सिग्नेचर करके जो है आपको भेजना होगा। नीचे वाला पोर्शन ये फॉर ऑफिशियल पर्पस के लिए है। तो तो ऑफिशियल पर्पस मतलब क्या है, यहाँ पे जो है आप अगर गवर्नमेंट या तो सेमी गवर्नमेंट या तो ऑटोनोमस या तो पीएसयू में आप नौकरी करते हैं तो उस टाइम जो है आपको यहाँ पे जो है वहाँ से आपको आ, जो आपका एम्प्लॉयर है तो एम्प्लॉयर से आपको यहाँ पे सिग्नेचर कराना होगा, ठीक है। डेट, नेम, सिग्नेचर, डेजिग्नेशन यहाँ पे फॉरवर्डेड, उसको फॉरवर्ड करना होगा, ठीक है। थ्रू प्रॉपर चैनल के लिए उसको फॉरवर्ड करना होगा, ठीक है। तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है candidates already employed should get the followed endorsement signed by his her present employer. तो प्रेजेंट एम्प्लॉयर के माध्यम से ये चीज़ आपको फॉरवर्ड कराना होगा। यहाँ पे वो फाइल नंबर देगा, जो आपका डॉक नंबर होता है, जो डायरी नंबर होता है, डिस्पैच नंबर, वो वो लोग डाल देगा फॉर ऑफिस। तो आप जिस डिपार्टमेंट में नौकरी करते हो तो उस डिपार्टमेंट से वो लोग लिख के ये भेज देगा आपको। जो है टोटल फॉर्म फिलअप करके टोटल डॉक्यूमेंट्स जो है आपको वहाँ पे दे देना है आपका ऑफिस में, वो लोग बाकी चीज़ फिल करके वो लोग थ्रू प्रॉपर चैनल भेज देगा। तो डिटेल्स में जानने के लिए आप लोग कमेंट्स कीजिए, मैं डिटेल्स में बता दूंगा। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट है कोलकाता में। कोलकाता सिटी आप लोग जानते ही होंगे, तो बहुत ही अच्छा है वहाँ पे नौकरी करना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।